Brought to you by Biz Analyst by Khatabook.
Food delivery aggregator Zomato की 10 मिनट में खाना घर पहुंचाने की सर्विस विवादों में भले ही गिर गई हो, लेकिन कंपनी अब भी इस प्रोजेक्ट पर कायम है। हालांकि सर्विस के सुर्खियों में आने के पहले और बाद के दावों में काफी अंतर आ गया है और कई सवालों पर कंपनी backfoot पर भी नजर आ रही है। लेकिन इस रेस में जोमैटो अकेली कंपनी नहीं है। इंस्टेंट डिलीवरी के बैनर तले काम करने वाले तमाम ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स जैसे Blinkit, Zepto, Big Basket, Milk Basket अपने प्रमोशनल जुमलों में चंद मिनटों में डिलीवरी की बात करते रहे हैं। लेकिन जोमैटो के इस रेस में आगे होने का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि बीते साल जुलाई में आईपीओ लॉन्च करने से पहले ही उसने डिलीवरी फर्म ब्लिंकिट पर डोरे डालने शुरू कर दिए थे। तब जोमैटो ने इसमें 10% हिस्सेदारी खरीदी थी और अब पूरी कंपनी को ही अपने में मिला लिया है। तो क्या वाकई में ये 10 मिनट वाली डिलीवरी संभव है? यहां से शुरू होता है zomato instant का नया बिजनेस मॉडल, जो उड़ान भरते ही सोशल मीडिया की हवा के थपेड़ों से घिर गया। मंगलवार 22 मार्च को सोशल मीडिया से लेकर संसद तक में सर्विस पर जमकर हमले हुए। किसी ने इम्पॉसिबल कहा तो किसी ने रोड सेफ्टी और डिलीवरी बॉयज की सुरक्षा के नाम पर कंपनी की खिंचाई की। विरोध बढ़ता देख जोमैटो के हेड deepinder goyal को सफाई देनी पड़ी। उन्होंने कहा, यह सर्विस कुछ चुनिंदा इलाकों में ही गिने चुने आइटमों की डिलीवरी के लिए है और डिलीवरी बॉयज पर 10 मिनट के भीतर ही डिलीवर करने का दबाव नहीं होगा। मामले को तूल पकड़ता देख कंपनी की ओर से यह समझाने की कोशिश भी की गई कि 10 मिनट का मतलब सुई की नोक पर दौड़ना नहीं बल्कि जल्द से जल्द डिलीवर करना होगा। यानी यह सर्विस जोमैटो को 30 मिनट में डिलीवरी के दौर से निकालकर नई तकनीक और जरूरतों से जोड़ने का नया प्लान है। हालांकि इसे कंपनी के गिरते शेयरों के बीच कुछ मार्केट वैल्यू हासिल करने की जुगत के तौर पर भी देखा जा रहा है। deepinder goyal ने बाद में ब्लॉग पर लिखा, हमें इनोवेशन करना है। मुझे लगने लगा था कि 30 मिनट में डिलीवरी का औसत समय बहुत स्लो है, यह जल्द ही चलन से बाहर हो जाएगा या हमें ही बाहर कर देगा। टेक इंडस्ट्री में बने रहने का सिर्फ एक ही तरीका है, इनोवेशन करना और आगे बढ़ना। इसलिए हम 10 मिनट में Food Delivery के offer zomato instant के साथ आए हैं। दीपेंद्र ने यह सफाई भी दी कि 10 मिनट में डिलीवरी की सर्विस 30 मिनट डिलीवरी की तरह ही सेफ रहेगी। सभी डिलीवरी बॉयज को रोड सेफ्टी ट्रेनिंग और लाइफ इंश्योरेंस दिया जाएगा। डिलीवरी वर्कर्स पर किसी तरह का प्रेशर नहीं होगा, ना देरी के लिए कोई जुर्माना लगाया जाएगा और ना ही जल्द डिलीवरी के लिए कोई इंसेंटिव ही दिया जाएगा। बिजनेस मॉडल भी जान लेते हैं। जोमैटो की 10 मिनट में डिलीवरी के offer के पीछे बेसिक मॉडल यह है कि जिन इलाकों से सबसे ज्यादा डिमांड आती है वहां कुछ हाइपर लोकल वेयर हाउसेस बनाए जाएंगे। कंपनी इन सेंटर्स को फिनिशिंग स्टेशन कहती है। यहाँ नई तकनीक के साथ डिमांड प्रेडिक्शन एल्गोरिदम और रोबोटिक्स की भी मदद ली जाएगी। यानी ऑर्डर मैनेज करने से लेकर डिलीवरी तक में तकनीक बड़ा अहम रोल अदा करेगी। फिलहाल पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर गुरुग्राम में 4 फिनिशिंग स्टेशंस बनाए जा रहे हैं। ये स्टेशन बहुत हद तक ग्रोसरी ई-टेलर्स के डार्क स्टोर की तरह ही हैं, जो हर लोकेलिटी में थोड़ी-थोड़ी दूरी पर बने होते हैं। मकसद इंस्टेंट डिलीवरी ही होता है।
जो चीज जोमैटो के दावे को बल देती है वो यह है कि उसने इस बिजनेस मॉडल के पीछे अच्छी प्लानिंग के साथ बड़ा निवेश भी किया है। इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि जिस ब्लिंकिट का जोमैटो में विलय होने जा रहा है उसके पास पहले से करीब 300 डार्क स्टोर्स हैं और वे पूरे देश में जल्द ही इस तरह के 1000 डार्क स्टोर्स बनाने वाली थी। ऐसे में जोमैटो अगर इंस्टेंट सर्विस का दायरा गुरुग्राम से निकालकर पूरे देश में फैलाता है तो ये डार्क स्टोर ही उसके लिए फिनिशिंग स्टेशंस का काम करेंगे। कंपनी का दावा है कि बदलते वक्त के साथ लोगों की जरूरतें और चॉइसेस भी बदली हैं। लोगों के पास रेस्टोरेंट का चयन करने या बेस्ट फूड कॉम्बो तय करने तक का वक्त नहीं है। ऐसे में डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जितना कुछ जल्द से जल्द उनके सामने होगा वो उसका लाभ उठाएंगे। जोमैटो ने साफ कर दिया है कि पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर कंपनी फिलहाल 25 से 30 आइटम ही इंस्टेंट सर्विस के तहत लाएगी। इनमें पोहा, बिरयानी, मोमोज, चाय, कॉफी, ऑमलेट और कई स्नैक्स शामिल होंगे। जोमैटो का दावा है इस मॉडल से ग्राहकों के लिए कीमतें घट जाएंगी, जबकि रेस्टोरेंट पार्टनर और डिलीवरी वर्कर्स की इनकम पर कोई असर नहीं होगा। लेकिन जानकारों का कहना है ये मुमकिन नहीं है। उनके मुताबिक हो सकता है कि कंपनी शुरू में भारी निवेश के दाम पर रियायतें दे, लेकिन इसे जारी रखना या किसी एक एंड पर प्राइसिंग में कमी ला पाना व्यवहारिक नहीं लगता। ये ठीक वैसा ही होगा जब फ्लिपकार्ट और अमेजॉन ने शुरू में भारी घाटा सहते हुए ग्राहकों को बम्पर डिस्काउंट्स देने शुरू किए और आगे चलकर धीरे-धीरे इन डिस्काउंट्स का दायरा सिमटता गया। अब बात कर लेते हैं कि backfoot पर कैसे आई कंपनी। मंगलवार को जैसे ही 10 minute delivery service Zomato instant सुर्खियों में आई, सोशल मीडिया में आम आदमी से लेकर कई सेलिब्रिटीज ने कंपनी को आड़े हाथ लेना शुरू कर दिया। एक्टर और लेखक सुहेल सेठ ने ट्विटर पर लिखा, यह offer खतरनाक और गैर जरूरी है। इसे डिलीवरी बॉयज और सड़क पर चलने वाले लोगों की जिंदगी खतरे में पड़ सकती है। इसे टाला जा सकता है। कोई मूर्ख ही होगा जो 10 मिनट पहले ही डिसाइड करेगा उसे क्या खाना है, फिर जान पर खेलकर डिलीवरी करवाने की क्या वजह है। कांग्रेस के सांसद कार्ति चिदम्बरम ने तो यह मुद्दा संसद में उछाल दिया। डिलीवरी बॉयज की सुरक्षा को गंभीर चिंता बताते हुए कीर्ति ने कहा कि एक्सीडेंट होने पर कंपनियां इन राइडर्स को ना तो कोई बड़ी आर्थिक मदद देती हैं और ना ही इंश्योरेंस कंपनियों से कोई मुआवजा ही मिल पाता है। कांग्रेस के सांसद कार्ति चिदम्बरम ने तो यह मुद्दा संसद में उछाल दिया। डिलीवरी बॉयज की सुरक्षा को गंभीर चिंता बताते हुए कार्ति ने कहा कि एक्सीडेंट होने पर कंपनियां इन राइडर्स को ना तो कोई बड़ी आर्थिक मदद देती हैं, ना ही इंश्योरेंस कंपनियों से कोई मुआवजा मिल पाता है। कार्ति ने जोमैटो कर्मचारी सलिल त्रिपाठी की डिलीवरी के दौरान हुई मृत्यु का मुद्दा भी उठाया। उन्होंने सरकार से डिलीवरी कंपनियों को रेगुलेट करने की मांग की है। कहा कि बेवजह डिलीवरी टाइम 10 मिनट रखकर लोगों की जान से खिलवाड़ किया जा रहा है। वहीं राज्यसभा सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने भी कंपनी को आड़े हाथ लिया। उन्होंने कहा कि इंस्टेंट डिलीवरी का दबाव खतरनाक हो सकता है। मुझे यकीन है कि किसी को भी Food Delivery के लिए 30 मिनट का इंतजार करने में कोई समस्या नहीं होगी। वैसे भी अगर इस टाइम में खाना डिलीवर नहीं हुआ तो दुनिया खत्म नहीं होने वाली। 10 मिनट की डिलीवरी से लोग खुश नहीं होंगे।
अब जान लेते हैं कि डिलीवरी बॉयज का क्या कहना है। जोमैटो की खिंचाई के बीच हमदर्दी के केंद्र में आए डिलीवरी बॉयज या राइडर्स की माने तो कोई भी सर्विस औसतन 10 मिनट में डिलीवरी नहीं दे सकती। ऑनलाइन बैकएंड का काम बाहर के ज़मीनी हालात से बिल्कुल अलग होता है। बाहर कुछ भी निश्चित नहीं होता। नोएडा सेक्टर 12 में जोमैटो के एक डिलीवरी वर्कर ने बताया, अगर दो किलोमीटर भी जाना हो और दूरी 10 मिनट में तय हो सकती हो तब भी यह कहना मुश्किल है कि समय पर पहुंचा जा सकेगा। ट्रैफिक जैम, बारिश, गली मोहल्लों में भीड़, बहुत कुछ है जो हमारे हाथ में नहीं होता। राइडर्स का यह भी कहना है कि नौकरी अस्थायी और कॉन्ट्रैक्चुअल होने के चलते वे भी काम और कंपनी के प्रति बहुत समर्पित नहीं रह पाते। वो उतना ही करते हैं जहां तक करने का दबाव होता है। दूसरी तरफ कंपनियां भी उनकी चिंता नहीं करती। यहाँ तक कि बाइक्स भी राइडर्स की खुद की होती हैं, उन्हें कोई सामाजिक सुरक्षा या बीमा हासिल नहीं होता। एक्सीडेंट के बाद कंपनियां ही उन्हें वापस काम पर नहीं रखती। दिल्ली जैसे शहर में आमतौर पर डिलीवरी बॉयज को 12 घंटे की ड्यूटी के लिए महीने के 12 से पंद्रह हजार रुपए मिलते हैं। सामान खोने या नुकसान होने पर उनकी सैलरी काट कर भी भरपाई की जाती है। एक बड़ी ई कॉमर्स कंपनी के लिए डिलीवरी करने वाले संतोष गुप्ता ने हमें बताया, चाय, कॉफी, नाश्ता या छोटी वैल्यू वाले सामान की इंस्टेंट डिलीवरी कभी भी कंपनी और ग्राहकों दोनों के लिए फायदेमंद नहीं हो सकती। एक आध घंटे में डिलीवरी के लिए भी हम लोग एक साथ तीन चार सामान लेकर निकलते हैं और सबको डिलीवर करते हुए लौटते हैं, लेकिन 10 मिनट के मामले में एक आदमी एक ही ऑर्डर डिलीवर कर सकता है। लेकिन दूसरी ओर जोमैटो का दावा है कि प्रिडिक्शन एल्गोरिदम और रोबोटिक्स की मदद से उसका बहुत सा इंडोर काम ऑटोमेटेड होगा और टाइम मैनेजमेंट के दम पर फास्ट और बेहतर सेवाएं दी जा सकेंगी। कंपनी के हेड deepinder goyal ने आलोचकों के जवाब में यह दावा भी किया कि उनकी कंपनी अपने हर डिलीवरी बॉय की हेल्थ का पूरा ख्याल रखती है और उन्हें हेल्थ और लाइफ इंश्योरेंस कराने के बाद ही फील्ड में उतारा जाता है। आपके लिए तमाम जानकारी लाए हैं हमारे साथी प्रमोद। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।